तमिलाडू सरकार के मंत्री उदेनिधी स्टालिन ने सनातन धर्म को जेंगू मलीदिया की तरह बताते वे इसे पूरी तरह समाप्त करने का आवाहन किया और कुचल देनी की बात की ही आपको बता दे उनका ये बयान जंगल में आकी तरह फैल गया और देखते ही देखते स्टालिन के खिलाप देश में उबाला गया आमादमी से लेकर राजनिती गलियारों में भी उबाला गया दिली समित देश के अन्य हिस्तों में उनके खिलाप मुगद में धर्च कराएगे इस टालिन का बयान ऐसे समय आया जब इसाई बहुल देश अमेरिका के स्टेट जॉर्चिया ने अक्ट्यूबर मा को हिंदू विरासत माग खोचित किया है पता दे किसे पहले इस राजने हिंदू फोबिया को लेकर कानून बनाया था अमेरिका के कई अन्य राज हिंदू तेवारों पर शुट्रा खोचित कर चुके है इस विरोध भास के बीच समदना जरूरी हो चला है कि आखिर सनातन धर्म क्या है यह कब से प्रचरल में आया सनातन धर्म के पहले क्या कुछ था सनातन धर्म की कोई किताब, कोई देवताफ फिक्स हैं सनातन धर्म को आगे बढ़ाने के लिए क्या क्या जतन किये गए धर्म गरंथों में सनातन धर्म को लेकर किस तरह की बातें तर्च हैं आपको बता दें कि अचार रगुनादा शास्ती जी कहते हैं सनातन अर्थाद जिसका कोई अंत नहीं जिसका कोई आधी नहीं ऐसे में सनातन धर्म की उत्पत्ती कब हुई इस पर चिपड़ी ही बेनामी है जो लोग इस पर सवाल उठा रहे हैं वे अज्ञानता वस ऐसा कर र और ये सब हमारे आधार ग्रंथ हैं राम और कृष्ण का जन्म अलग-अलग यूग में हुआ उन्होंने अपने चीवन में आधर्स प्रस्तुत किये तो दुस्ट शक्तियों का नास करने में देर नहींगी यही सनातन है यही सच है सनातन कभी किसी धर्म की आलोचना नहीं क पूरी धर्काधीज सनातन धर्म के अधार है श्री शास्ती जी कहते हैं वालमिक रमाण में 64,000 तीठो की कड़ना की गई है चार यूग में चार मंदिरों की चर्चा की गई है सत्यूग में बद्रीनात के दारनात्स प्रेता में रामेशिवरम द्वापर में धर्काधीज तथा कलियोग में एक जगनात कूरी है ऐसे में जिस धर्म का रिष्टास सत्यूग से हूँ उस पर सवाल उठाना दुर्भाग के पूर है और युद्ध्या के अचार स्वामी विवेका नन सनातन की उत्पत्ति पर एक श्रोप सुनाते हैं इस खबर पर आप क्या कहना चाहेंगे हमें कौमेस करके जरूर बताएं ऐसी ही और खबरों के लिए आप देखते रहें जन भावना टाइम्स कर दो